अस्सलाम वालेकुम, Food Court में खुश आमदीद। आज हम बनाएंगे Boti Masala Kabab. Boti Masala Kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है आधा किलो Mutton बोनलेस और इसकी मैंने छोटी छोटी बोटियाँ करा ली हैं। अच्छा, इसमें मैंने मिलाया है डेढ़ टी स्पून कचरी पाउडर। अगर कचरी पाउडर नहीं है तो आप पपीते का पेस्ट भी मिला सकते हैं, कच्चा पपीता, और वो भी नहीं है तो मीट टेंडराइज़र भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने नमक डाल के इसको चार घंटे के लिए मैरिनेट कर लिया था। तो ये मैंने चार घंटे के लिए इसे मैरिनेट करके रखा है। दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे जिसे हाफ़ कप ऑयल में मैंने क्रिस्पी ब्राउन कर लिया है। ये मैं आपको सिखा चुकी हूँ और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। सारी tips and tips and tricks उसमें मौजूद हैं। और ये देखें कितनी बेहतरीन ये फ्राई हुई है। अच्छा, तो हाफ़ के जी लिया है हमने Mutton बोनलेस, दो मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसे क्रिस्पी गोल्डन फ्राई कर लिया है। हाफ़ कप चाहिए दही और हाफ़ कप चाहिए ऑयल। इसके अलावा हमें चाहिए टू टेबल स्पून भुने हुए चने, ये छिलका उतार के हैं, वन टेबल स्पून पिसा हुआ खोपरा, वन टीस्पून सौंफ का जो भून के मैंने कूट ली है, और वन टेबल स्पून साबुत धनिया, ये भी भून के कुटा हुआ है, और वन टीस्पून ज़ीरा, ये भी भून के कुटा हुआ है। सौंफ, धनिया और ज़ीरा, इन तीनों चीज़ों को मैंने पैन में हल्का सा ड्राई रोस्ट किया, उसके बाद इसे कूटा है। हाफ टी स्पून चाहिए सब्ज़ इलायची का पाउडर, हाफ टी स्पून चाहिए जायफल जावित्री, हाफ टी स्पून चाहिए बेसिक Garam Masala, नमक हस्ब ज़ायका, हाफ टेबल स्पून चाहिए लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टेबल स्पून चाहिए लहसुन अदरक का पेस्ट और वन टीस्पून चाहिए कुटी हुई काली मिर्च। इसके अलावा हमें चाहिए दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, थोड़ा सा जूलियन कटा हुआ अदरक, थोड़ा सा हरा धनिया और एक कोयला का टुकड़ा। इसे हम जब ये बनाएंगे Kabab तो इसका स्मोक देंगे, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। जो Mutton हमने मैरिनेट करके रखा था उसमें मिलाएंगे अब हम ये हाफ कप दही। ये जो प्याज आपको दिखाई थी, ये देखें कितनी ज़बरदस्त बनी हुई है, मैंने हाथों से ही क्रश की है, ये क्रश की हुई प्याज। अच्छा, ये जो मैंने आपको चने दिखाए थे भुने हुए, इन्हें मैंने पीस लिया है। अगर आपके पास भुने हुए चने ना हो तो आप दो टेबल स्पून बेसन लेके उसे ड्राई रोस्ट कर लेना। तो ये चने गए इसमें, ये सौंफ, साबुत धनिया, पिसा हुआ खोपरा, नमक मैंने पहले थोड़ा शामिल किया था तो थोड़ा सा बस मैं अब डालूंगी। हाफ टी स्पून ये जायफल जावित्री और छोटी इलायची का पाउडर, ये भुना कुटा ज़ीरा, लाल मिर्च का पाउडर, बेसिक Garam Masala. अच्छा, बेसिक Garam Masala बहुत ज़्यादा आपके काम आएगा। अगर आप थोड़ा थोड़ा साबुत Garam Masala भी लेंगे तो फिर भी वो तकरीबन एक टेबल स्पून के करीब बन जाता है, तो वो फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो बेसिक Garam Masala बना के रख लें, वो आपकी हर रेसिपी में बड़ा बेस्ट रहता है। और ये मैं आपको बता चुकी हूँ और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च और ये लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स करके थोड़ी सी देर के लिए और छोड़ेंगे, मतलब एक डेढ़ घंटे के लिए और छोड़ेंगे, क्योंकि गोश्त तो अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है, उससे गल चुका है जो मैंने मीट टेंडराइज़र और नमक के साथ इसको रखा था। थोड़ी देर इसको अब मैं मज़ीद छोड़ूंगी। गोश्त को मैंने सारी चीज़ें डाल के और अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और उसको फॉइल से कवर कर दिया है। अब मैं इसे मज़ीद एक से डेढ़ घंटे के लिए छोड़ूंगी। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। ये मतलब गोश्त तो अच्छी तरह से गल जाए गल गया है क्योंकि हमने इसमें मीट टेंडराइज़र लगाया था। बस ये जो मसाले हमने डाले हैं इसका फ्लेवर ये अब्जॉर्ब कर ले। बोटियों को मैरिनेट हुए डेढ़ घंटा हो गया है, तो आइए अब शुरू करते हैं। अब हम एक पैन में डालेंगे ये हाफ कप ऑयल। अच्छा, इसी पैन में मैंने प्याज तला था तो मैं इसी में पकाऊंगी। ये मैंने ऑयल डाला, आग इसकी अभी मीडियम है, और मैं ये जो बोटियां मैरिनेट करके रखी थी ये सारी इसमें मिला दूंगी। अच्छा, इसमें अब मैं डालूंगी एक से डेढ़ कप के करीब पानी। एक तो गोश्त बकरे का है, दूसरा ये मैरिनेट हुआ हुआ है, इसमें मीट टेंडराइज़र भी लगा है, तो ये बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेगा पकने के लिए। ये मैंने इसमें पानी शामिल करा। अगर आप ये बोटियां बीफ में बनाते हैं तो फिर थोड़ा सा पानी आप बढ़ा लें। अगर प्रेशर कुक करते हैं तो फिर अपने हिसाब से आप इसको पानी डालें। वैसे प्रेशर कुक की ज़रूरत तो नहीं पड़ती, ये इतना ज़्यादा इसमें टेंडर हो जाता है। अच्छा, अब मैंने इसकी आग को कर दिया है मीडियम हाई। जब इसमें उबाल आ जाएगा उसके बाद मैं इसे ढककर मीडियम लो हीट पे पकाऊंगी। अभी इसे ढक देते हैं ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए। गोश्त में अच्छी तरह से उबाल आ गया है और अब हम इसे ढक के मीडियम लो हीट पे अच्छी तरह गलने तक पकाएंगे। Boti Kabab को मीडियम लो हीट पे पकते हुए आधा घंटा हो गया और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। इसे बीच में मैंने एक दो दफ़ा चेक किया है तो गोश्त इसका बहुत अच्छी तरह से गल गया है।
ये मसाला हमारा अच्छी तरह से इसका भुन गया है और इसमें से सारा ऑयल सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें रखूँगी ये फॉइल पेपर और ये कोयला मैंने इसका दहका लिया था जो आपको दिखाया था। इसमें रखेंगे हम ये कोयला, एक दो कतरे इसमें डालेंगे ऑयल या घी के और इसे फौरन बंद कर देंगे। चूल्हा इसका बंद कर देंगे। ये हमारा तैयार है। दस पंद्रह मिनट हम इसको इसकी स्मोक में छोड़ेंगे। कोयले की स्टीम को दस मिनट हो गए हैं और अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। सालन की खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है। इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा जूलियन अदरक और अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकालते हैं। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Boti Masala Kabab हमारे तैयार हैं। उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।